बुलाया था अनअकैडमी में।
चलो। हाँ चलो जाओ चलो देखो। ओके, बोर्स एटॉमिक मॉडल की बात चल रही थी। हाँ चलो, बोर्स एटॉमिक मॉडल में रेडियस कैलकुलेशन और वेलोसिटी कैलकुलेशन कर लिया था हमने। हमने ये सीखा था कि रेडियस कैलकुलेशन में रेडियस जो है, है ना, of nth orbit R N जो हमने निकाला था वो कितना निकाला था, point five two nine into N square by Z angstrom. बोलो याद है ये, ठीक है ना। रेडियस कैलकुलेशन के लिए हमने ये किया था, ठीक है ना। हाँ, तो <clears throat> इसी तरीके से वेलोसिटी कैलकुलेशन भी किया था। वेलोसिटी वी एन निकाला था, ये था two point one eight into ten की power eight Z by N, Z by N centimetre per second, याद है ये, ठीक है। और आज एनर्जी कैलकुलेशन हमें करनी है। एक तो फॉर्मूला कुछ ऐसा कुछ डिराइव किया था, दूसरा ऐसा कुछ डिराइव किया था, ठीक है। तीसरा, अगर एक चीज़ आपको याद हो तो मैंने ये भी बताया था कि अगर रेशियो निकालना हो R one by R two, तो R one by R two का रेशियो है ना, दो सैंपल के लिए अगर रेशियो निकालेंगे तो वो N one square upon N two का square into Z two upon Z one आएगा, बोलो है कि नहीं, है ना। सिमिलरली अगर दो सैंपल में वेलोसिटी का रेशियो निकालेंगे तो ये कैसे आ जाएगा, Z one upon Z two into N two upon N one, बोलो यही आ जाएगा। हाँ, फिफ्थ, अगर आप हाइड्रोजन लाइक के लिए निकालते हो और हाइड्रोजन के चार, चार डेटास पता है, पाँच डेटास पता है, तो अगर आप निकालना चाहते हो radius of nth orbit in hydrogen like sample, in hydrogen like sample, तो हाइड्रोजन लाइक सैंपल के निकालने के लिए हाइड्रोजन के अंदर जितनी भी वैल्यू आ रही होगी उससे जेड टाइम्स, जेड टाइम्स का ही तो अंतर आएगा ना भाई, जेड का ही तो अंतर आएगा ना, बोलो। तो हाँ, हाइड्रोजन लाइक निकालने के लिए R of nth orbit of hydrogen atom divided by Z हो जाएगा, बोलो याद आ रही बात, बोलो ये बात याद आ रही। मतलब हाइड्रोजन के एनथ ऑर्बिट का रेडियस पता है तो हीलियम प्लस में निकालना है तो टू रख देना, लिथियम टू प्लस में निकालना है तो तीन रख देना, ये एक शॉर्ट ट्रिक फॉर्मूला दिया था, ठीक है ना। सिमिलरली अगर वेलोसिटी ऑफ एनथ ऑर्बिट निकालना चाहते हो हाइड्रोजन लाइक सैंपल के लिए, तो अगर आपको वेलोसिटी ऑफ एनथ ऑर्बिट पता है हाइड्रोजन एटम में, है ना, तो आप उसको क्या करोगे, जेड टाइम्स मल्टीप्लाई कर दोगे, जेड टाइम्स मल्टीप्लाई कर दोगे। बोलो ये बात समझ आ रही है क्या, जेड टाइम्स मल्टीप्लाई करना होगा, ये बात क्लियर है, जेड टाइम्स मल्टीप्लाई करना होगा, ये लास्ट क्लास में हमने सीख लिया। <clears throat> ओके, इसके अलावा जो यूजफुल फॉर्मूला एक और डिराइव किए थे, वो क्या यूजफुल फॉर्मूला था कि रेडियस ऑफ एनथ ऑर्बिट का जनरल फॉर्मूला, जनरल फॉर्मूला बोलो, है ना, जनरल फॉर्मूला कोई बताएगा मुझे, general formula radius of nth orbit? हाँ, M K Z square, four pi square M K Z square, ठीक है, सही याद है तुम्हें, ठीक है। इसी तरीके से वेलोसिटी ऑफ एनथ ऑर्बिट अगर आप निकालोगे, जनरल फॉर्मूला क्या आएगा, जनरल फॉर्मूला <clears throat> बोलो, बोलो, two pi K Z E square upon N H, upon N H, ठीक है ना, यही आया होगा अगर आपको ध्यान है तो। एम के इंडिपेंडेंट था, मास इंडिपेंडेंट था, याद आ रहा है क्या, मास इंडिपेंडेंट था, हम्म, ये जो कुछ भी पढ़ा रहा हूँ इस पर इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन है, इसीलिए इन सबको वापस से रिवाइज करा दिया मैंने। ये सारा कुछ हमने डिराइव किया था, बोलो, ये सारा कुछ, ये जनरल फार्मूला खास करके पूछा गया, ये भी डिराइव किया, ठीक है ना। पॉइंट नंबर नाइन, अगर हम चले जाएँ उसमें जो हमने बाकी चीज़ें पढ़ी हैं, है ना, वेव कैरेक्टरिस्टिक्स, वहाँ पर हमने एक फार्मूला पढ़ा था, लैम्डा जो होता है, ठीक है ना, वो न्यू मतलब क्या सीखा था हमने बताना, ठीक है ना, कि फ्रीक्वेंसी जो होती है ना, फ्रीक्वेंसी बोलो, है ना, फ्रीक्वेंसी न्यू इक्वल्स टू, हाँ बोलो, सी अपॉन लैम्डा, है ना, या फिर C is equals to nu lambda, है ना, C is equals to nu lambda, ये तो याद है ना, बोलो। हम्म, खैर ये याद है, इसी को हम कई फॉर्म में लिख सकते हैं। जैसे अगर आपको फ्रीक्वेंसी निकालनी है तो जैसे बताया आप लोगों ने सी अपॉन लैम्डा, इसी को हम लोग सी न्यू बार लिख सकते हैं। क्या लिख सकते हैं? C nu bar, C number, nu bar को क्या बोलते हैं? वेव नंबर। हाँ, ये सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलेज लिख रहा हूँ मैं और कुछ नहीं, ठीक है। हमने ये देखा था, ये किसके लिए? ई एम वेव्स के लिए। किसके लिए ये? ई एम वेव्स के लिए, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के लिए, ठीक है। और आपको याद होगा कि दो, हाँ, फ्रीक्वेंसी का जो रेशियो होता है वो इन्वर्स रेशियो होता है दो वेव्स के लिए, वेवलेंथ के, वेवलेंथ का इन्वर्स रेशियो होता है। बोलो, ये भी बात समझ आ रही है? हाँ, ई एम वेव्स के लिए ये सीखने के बाद हमने पढ़ा था प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी। और प्लैंक्स क्वांटम थ्योरी में क्या देखा था, एनर्जी ऑफ फोटोन अगर निकालना चाह रहे हो तो that is nothing but h nu, है ना, which is h c by lambda, which is h c nu bar, h c nu bar. बोलो, ये भी सीखा था, है ना, कोई दिक्कत तो नहीं? ओके, दो फोटोनों के एनर्जीज का रेशियो, दो फोटोनों के एनर्जीज का रेशियो वो उनके फ्रीक्वेंसी रेशियो के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होगा, पर इन्वर्सली प्रोपोर्शनल होगा वेवलेंथ रेशियो के, वेवलेंथ रेशियो के, ठीक है। ओके, नंबर फोर्टीन इंपॉर्टेंट फार्मूला जो यहाँ पर सीखा है, जो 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 कुछ पढ़ा है उनके फॉर्मूले मैं रिवाइज करा रहा हूँ इस वक्त और कुछ नहीं, ठीक है। फिर इसके बाद हमने आ, वो पढ़ लिया था photo electric effect. Photo electric effect में हमने सीखा था कि जो टोटल एनर्जी फोटॉन्स के थे वो यूटिलाइज होते हैं दो काम में, एक तो वर्क फंक्शन में और जो एक्स्ट्रा अमाउंट ऑफ एनर्जी है वो काइनेटिक एनर्जी के बराबर होती है, ठीक है ना। अगर फोटोन की एनर्जी की बात करें तो उसकी फ्रीक्वेंसी पर डिपेंड करेगी, that is h nu and this is going to be equals to h nu naught plus kinetic energy. बोलो, ये बात समझ आ रही है? Nu naught is what? What is nu naught? What is nu naught? Nu naught is nothing but threshold frequency, threshold frequency. Okay, kinetic energy अगर निकालना है तो कुछ करना नहीं था, एच न्यू में से एच न्यू नॉट को सब्ट्रैक्ट कर देना था, तो एच सी लेकर के वन बाई लैम्डा में से वन बाई लैम्डा नॉट को भी सब्ट्रैक्ट कर सकते थे। ये भी बात समझ आ रही क्या, है ना? ओके, तो इतना काम किया था। फिर हमने दो तीन इसमें ग्राफ बनाए थे। एक तो ग्राफ आपको याद होगा कि काइनेटिक एनर्जी जो है, ठीक है ना, उसको हमने फ्रीक्वेंसी के अगेंस्ट प्लॉट किया था, किया था ना फ्रीक्वेंसी के अगेंस्ट, ठीक है ना। कुछ ऐसे ग्राफ आए थे, है ना, ये ग्राफ आए थे, ये हाँ, ये ये पॉइंट क्या है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, थ्रेशोल्ड फ्रीक्वेंसी है, ठीक है। और हमने, हाँ, हमने ये भी पढ़ा था कि, और हमने पढ़ा था फोटो करंट पढ़ा था, है ना, फोटो करंट, है ना, फोटो करंट वर्सेस अगर मैं हाँ फोटो करंट वर्सेस फ्रीक्वेंसी लिखूँ, फ्रीक्वेंसी है ना, तो बताओ फोटो करंट वर्सेस फ्रीक्वेंसी का ग्राफ क्या होगा। हाँ, फोटो करंट वर्सेस फ्रीक्वेंसी, हाँ हाँ पैरेलल टू एक्सिस, फ्रीक्वेंसी पे फोटो करंट डिपेंड नहीं करता, बोलो, है ना। हाँ, photo current does not depend on, हाँ फोटो करंट किसके प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी के। फोटो करंट किसके प्रोपोर्शनल है, इंटेंसिटी। तो अगर कभी ये कह देता है कि photo current, photo current versus intensity of sunlight plot करो, है ना, इंटेंसिटी ऑफ, अ, अ, ये, अ, रेडिएशन है, तो ये स्ट्रेट लाइन होगा, है ना। इंटेंसिटी जितनी ज़्यादा होगी उतने ज़्यादा photo, photo electrons emit out होंगे, और जितने ज़्यादा फोटो इलेक्ट्रॉन्स एमिट आउट होंगे उतने ज़्यादा वहाँ पर फोटो करंट की वैल्यू आएगी। बोले ये बात समझ रहे हो? पेज वन, पेज वन, ठीक है। लो भाई, पहले तो ये सब रिकॉल करा दिया, ले लिए फ़ोटो, हाँ राइट कर दिया, अब ठीक है, दिख रहा है सब कुछ। हम्म, चले आगे, ले लिया रे फोटो, तुझे नहीं चाहिए क्या ये फोटो? अच्छा हाँ ठीक है, चलो एनर्जी कैलकुलेशन पर आते हैं। एनर्जी कैलकुलेशन फॉर्म में आ रहा है तू तो, एनर्जी कैलकुलेशन, हाँ एनर्जी कैलकुलेशन, ठीक है। हाँ जी, एनर्जी कैलकुलेशन देखते हैं, ठीक है। एनर्जी कैलकुलेशन करने जा रहे हैं, किसकी एनर्जी कैलकुलेट कर रहे हैं, इलेक्ट्रॉन के इन डिफरेंट डिफरेंट ऑर्बिट्स, ठीक है। <clears throat> देखते हैं, तो चलो कोई बड़ी बात नहीं है। मान लो ये एक एटम है, ये उसका न्यूक्लियस है, और यहाँ पर एक ऑर्बिट के अंदर इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन घूम रहा है, ठीक है, कोई बात तो नहीं, समझ गए। अच्छा, यहाँ पर अगर हम लोग देखें <clears throat> तो इसका चार्ज कितना होता है, जेड ई टाइम होता है, प्लस का जेड ई चार्ज होता है, बोलो, है ना, प्लस का जेड ई चार्ज, और इसका चार्ज ई है। खैर ये सब भी हम लोग जान रहे हैं। अब मान लीजिए कि मास इसका एम था, तो इसके पास कुछ काइनेटिक एनर्जी रहेगी। काइनेटिक एनर्जी कैसे निकालते हैं, हाफ एम we square से। कैसे निकालते हैं, हाफ एम we square, है ना, हाफ एम we square. ये बात समझ रहे हो क्या? अब मुझे बताओ, आपको एक बात याद हो तो हाफ एम we square की वैल्यू हम लोग निकाल सकते हैं। कैसे निकाल सकते हैं अभी बताता हूँ मैं, ठीक है। अब पोटेंशियल एनर्जी निकाल लो। Potential energy, potential energy physics में सिखाई जाती है दो चार्ज पार्टिकल्स के बीच में, है ना। Potential energy between two charge particles कैसे निकालते हैं हम लोग, कि Q one Q two by R. Yes, potential energy is nothing but K Q one Q two by R, बोलो, है ना।
Q upon R.
हाँ, तो के हम लोग जानते हैं one by four pi epsilon naught, उसको के, हाँ उसको के ही रखने देते हैं, तो ये के हो जाएगा।
One by four pi epsilon naught nine into ten to the power nine.
क्यू वन की वैल्यू अगर मान लो ई है, माइनस ई है, तो क्यू टू की वैल्यू प्लस जेड ई है, बोलो, है ना।
हाँ हम्म अपॉन में आर ले लिया मैंने, तो ये हो गया minus K Z E square upon R.
Square are हाँ।
ये तो पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला हो जाएगा, कोई दिक्कत तो नहीं है, बता दीजिए ज़रा।
पोटेंशियल एनर्जी
पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला सबको समझ। अब हाँ, काइनेटिक एनर्जी निकालने के लिए हाफ एम we square चाहिए। टोटल एनर्जी अगर हमसे कोई पूछता है तो टोटल एनर्जी के लिए इन दोनों को जोड़ना चाहिए, पर क्या हम इन दोनों को अभी जोड़ पाएंगे?
यस
नहीं, क्योंकि ये दोनों डिफरेंट टर्म्स में लिखे गए हैं, है ना। ये न्यूटोनियन फिजिक्स के टर्म में लिखा हुआ है और ये इलेक्ट्रोस्टैटिक्स के टर्म में लिखा हुआ है, समझ रहे हो क्या?
हाँ।
तो इनको सेम ग्रेविटेशनल फील्ड में लिखना है, मतलब ये, आ, ये आप बोल सकते हो कि हाँ वो बेसिकली ये हाँ इलेक्ट्रिक फील्ड में लिखा हुआ इक्वेशन है और ये कहाँ लिखा हुआ है, ग्रेविटेशनल फील्ड में लिखा हुआ है।
इलेक्ट्रोस्टैटिक
खैर सब लोग देखें यहाँ पर जो पूछ रहा हूँ मैं कि काइनेटिक एनर्जी को अब मुझे बदलना है इस टर्म में, तो आपको याद होगा since we already know that कि एक इक्वेशन हमने पढ़ी थी कि अंदर लगने वाला force M V square by R बाहर लगने वाले फोर्स के बराबर, ये, ये बाहर लगने वाला फोर्स है और ये बराबर होता है किसके, K Z E square upon R square के। बोलो ये जान रहे कि हम लोग पहले से भी कि अंदर फोर्स जो लग रहा है वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है और इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स क्या होता है, K Q one Q two by R square है कि नहीं। और बाहर लगने वाला फोर्स जो होगा इस पर वो क्या होगा, M V square by R, बाहर लग रहा है M V square by R और अंदर की तरफ लग रहा है K Z E square upon R square. बोलो ये बात समझ आ रही है क्या? ठीक है, हाँ, सेंट्रीपिटल एंड सेंट्रीफ्यूगल।
centripetal force
तो क्या मैं यहाँ से आर से एक आर उड़ा सकता था?
yes
क्या मैं यहाँ से लिख सकता था कि एम we square ही के कहाँ पर नहीं होगा,
माइनस वहाँ पर potential energy minus K Z E square upon R होगा ना।
कहाँ पे
ना ठीक है ठीक है ठीक है ठीक।
पागल हो क्या रे तुम सब?
बस नेगेटिव होगा ना मगर।
एक सेकंड, कहाँ पे भाई फर्स्ट इक्वेशन यहाँ बने, क्यों यहाँ आर नहीं आएगा?
आर आएगा आएगा आएगा। पोटेंशियल एनर्जी आर ही आएगा। आर
कौन पागल है भाई इस वक्त? सब पागल हैं क्या रे यहाँ पर? हाँ, भांग भांग खा के बैठे हुए हो क्या? हाँ, हुक्का मार रहे हो क्या बैठे बैठे? हैं, हद है भाई। हाँ, बीड़ी लगा रहा है क्या रे तू सौरभ? साले बीड़ी। हम्म, कहाँ है ध्यान? साले पोटेंशियल एनर्जी का खाली फॉर्मूला लिखा है K Q one Q two by R. Q one की जगह मान ले न्यूक्लियस का चार्ज ले लिया प्लस जेड ई, है ना, क्यू टू की जगह इलेक्ट्रॉन का चार्ज ले लिया माइनस ई, आर के आर लिख दिया।
हम्म।
तो क्या गलत लिखा है? वो अंदर का फोर्स है भैया, वो पोटेंशियल एनर्जी थोड़ी है। हैं, क्या गलत किया है मैंने भाई? वो पहले से नहीं जान रहे क्या अंदर लगने वाला फोर्स इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स है?
दो चार्ज के बीच में लगने वाला
के K Q one Q two by R square ही तो होता है। क्या गलत लिख दिया यार? आर स्क्वायर नहीं आएगा क्या? तुम्हारे दिमाग सही नहीं है?
ब-, पागल हैं ये लोग, ठीक है। चलो खैर, पोटेंशियल एनर्जी ये अलग चीज़ है ना भाई, यहाँ अलग बता दिया कि बाहर लगने वाला M V square by R है, अंदर लगने वाला K Z E square by R square है, इन दोनों को इक्वेट किया तब जाकर के इस इक्वेशन पर आए थे। बोलो बोलो, चलो चलो, हाँ अब खुश हो, जी लो अपनी ज़िंदगी।
पुट करेंगे।
वाह भाई,
टू सी
हम्म, हाँ मैं समझ गया, चलान दो चलान दो, मौज लेने दो, है ना। अब बताओ भाई, हाँ अब यहाँ लिखूँगा तो कंफ्यूज तो नहीं होगे ना अब? अब ठीक है, पाप हो गया मुझसे भाई उस वक्त। हाँ, K Z E square by R square, अब शायद समझ जाए बच्चे भाई, जैसे बच्चों को समझ आ जाए। हम्म, देखो तो ये हो जाएगा। अब हाफ कर रहा हूँ मैं इसका, हाफ कर रहा हूँ तो हाफ एम we square किसके बराबर हो जाएगा, K Z E square by two R के बराबर। बोलो हाँ कि ना, बोलो, है ना।
इक्वेशन सेकंड
हाफ एम we square ही क्या होता है, काइनेटिक एनर्जी। तो यहाँ से मुझे पता चल गया ना कि काइनेटिक एनर्जी क्या है। काइनेटिक एनर्जी है ना, इलेक्ट्रिकल फील्ड में अगर लिखना होगा तो इस तरीके से हम लिख सकते थे कि जो काइनेटिक एनर्जी है वो हो जाएगा के प्लस का प्लस का के जेड ई स्क्वायर अपॉन में टू आर। बोलो ये बात समझ आ रही है क्या, है ना। हाँ, अगर हम मैग्नीट्यूड की बात करें, काइनेटिक एनर्जी और पोटेंशियल एनर्जी के मैग्नीट्यूड की बात करें, तो magnitude wise potential energy double है काइनेटिक एनर्जी के, magnitude wise. So magnitude of potential energy is twice the magnitude of kinetic energy. क्या ये बात सही है? चेक कर सकते हो, देख लो क्या ये बात सही है, सब लोग देख रहे हैं। हाँ, तो मैग्नीट्यूड वाइज तो ये डबल है, है ना, क्योंकि इसमें दो से मल्टीप्लाई करोगे तभी आएगा, है ना। अच्छा, अब देखने जा रहे हैं हम लोग टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी, हाँ टोटल एनर्जी अगर हम निकालते हैं, टोटल एनर्जी ई एन निकाल रहे हैं, E N, total energy E N, तो इसका मतलब है पोटेंशियल प्लस काइनेटिक लिखना पड़ेगा, potential plus kinetic. Potential energy की वैल्यू कितनी है, minus K Z E square upon R, बोल दो हाँ या ना, plus plus K Z E square upon two R, है ना। हाँ, तो ये माइनस का पूरा, ये माइनस का पूरा और ये आधा प्लस में, आधा प्लस में, है ना, है ना, बोलो नहीं समझ रहे हो क्या, ये माइनस का पूरा ये आधा प्लस में, तो माइनस में ये बचेगा K Z E square upon two R.
एक बचा।
बोलो है कि नहीं, बोलो है कि नहीं। हाँ, ये क्या है, ई एन मतलब टोटल एनर्जी, ये क्या है, टोटल एनर्जी। अब तो समझ आ रही है बात, टोटल एनर्जी, टोटल एनर्जी हमने ये निकाल लिया, कोई दिक्कत तो नहीं है बताओ। टोटल एनर्जी, चलो टी ई बोल रहे हैं अभी, टी ई बोल रहे हैं अभी, ठीक है ना, टी ई टोटल एनर्जी, है ना।
टू नीचे
अब मुझे बताओ कहीं नहीं बचेगा रे, माइनस आ रहा है और प्लस का टू आ रहा है, कहीं नहीं बचेगा, ये माइनस का एक है तो ये प्लस का हाफ है। दिमाग नहीं चल रहा है क्या तुम्हारा?
हम्म, मैथ्स पढ़ाएं, हम्म, ठीक है, ये माइनस। अब मुझे बताओ, <clears throat> यहाँ से देख लो क्या दिख रहा है आपको, टोटल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी, टोटल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी दोनों का मैग्नीट्यूड बिल्कुल सेम है, बस साइन का अंतर है, बस साइन का अंतर है, ठीक है ना। तो मैं बोल सकता हूँ कि टोटल एनर्जी का magnitude will be same as kinetic energy का मैग्नीट्यूड। ये बात भी सही है, बोलो, ये बात भी सही है, बोलो, है ना। हाँ, मैग्नीट्यूड वाइज तो भाई दोनों सेम ही है। मतलब मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ कि टोटल एनर्जी और काइनेटिक एनर्जी बराबर हैं, ठीक है ना, और ये सब हाफ हैं, हाफ हैं पोटेंशियल एनर्जी के, हाफ हैं पोटेंशियल एनर्जी के, ऐसे बोल सकते हैं, हाफ है पोटेंशियल एनर्जी के, मैग्नीट्यूड्स की बात हो रही तो, ठीक है ना, कोई दिक्कत तो नहीं है। हाँ तो, हाँ तो इस तरीके से भी हम लिख सकते हैं। मतलब ये अगर वन है, है ना, ये अगर माइनस वन है तो ये वन है, और ये माइनस हाफ है, वैसे तो माइनस हाफ है, है ना, माइनस के साथ भी अगर लिख देंगे तो ऐसे लिख देंगे।
माइनस हाफ होगा।
बोलो इसको अगर माइनस वन बोल दिया तो ये वन होगा प्लस में, और ये minus का हाफ होगा ना, माइनस का हाफ होगा, हाफ होगा ना, बोलो, है ना।
तो प्लस वन। तो one by two, माइनस वन बाई टू।
या फिर इसको सिंपल मल्टीपल लेना चाह रहे हो तो क्या करोगे, टू से मल्टीप्लाई, तो ये अगर माइनस टू है तो ये क्या है, टू है, और ये कितना है,
ये वन माइनस वन
माइनस वन
माइनस वन
है ना, बोलो, ठीक है, ठीक है ना। हम्म, अब हमने ये तो निकाल लिया है, अब हम निकालने जा रहे हैं एक्चुअल एक्सप्रेशन, ठीक है ना, एक्चुअल एक्सप्रेशन निकालने जा रहे हैं। तो एक्सप्रेशन ऑफ टोटल एनर्जी, ये भी डायरेक्ट आया हुआ है, expression, general expression of, general expression of total energy, of total energy, general expression of total energy, total energy के जनरल एक्सप्रेशन क्या है देखते हैं, ठीक है ना। देखिए अभी अभी आपने निकाला कि टोटल एनर्जी, जिसको हम लोग ई एन बोल रहे हैं, एनर्जी इन एनथ ऑर्बिट, तो ई एन अगर हम निकालना चाह रहे हैं तो वो कितना हो जाएगा, माइनस का के जेड ई square upon are, ये आर कहाँ का है, उसी एनथ ऑर्बिट का, आर एन बोल दो अभी, है ना।
E square by
तो अब देखो इसको मैं लिख सकता हूँ माइनस के Z E square into one by R N, इसको लिख सकता हूँ वन बाई आर एन। अब रेडियस का जनरल एक्सप्रेशन क्या होता है, N square H square upon four pi square M K Z E square, बोलो यही है ना, बोलो यही है ना। उसको पुट करने जा रहा हूँ जनरल को, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस के Z E square into one upon N square H square, है ना, N square H square upon four pi square M K Z E स्क्वायर, वो ऊपर चला जाएगा, four pi square M के जेड ई स्क्वायर ऊपर चला जाएगा, बोलो है कि नहीं, ठीक है ना।
नहीं ऊपर चला गया, ऊपर चला गया,
अब जो जो कट रहा है काट लो, जिसका नहीं कट रहा मत काटो, ठीक है ना।
तो कुछ रहा नहीं।
हाँ बताओ कुछ कट रहा है क्या, माइनस का हो जाएगा फोर पाई स्क्वायर, है ना, एम का एम ही रह जाएगा, के का स्क्वायर होगा के स्क्वायर, जेड का स्क्वायर होगा जेड स्क्वायर, ई की पावर फोर अपॉन में N square H square.
के स्क्वायर हो जाएगा, जेड स्क्वायर हो जाएगा, के स्क्वायर जेड स्क्वायर जेड स्क्वायर ई का पावर फोर N square two H.
बोलिए जनरल एक्सप्रेशन समझ आया, ये डायरेक्ट कई बार पूछा गया, ये जनरल एक्सप्रेशन समझ आया, ये डायरेक्ट कई बार पूछा गया। माइनस का four pi square M K square Z square E four upon N square H square, ठीक है ना, upon N square H square. अब यहाँ बहुत सारी चीज़ें कांस्टेंट है, अब ये बहुत सारी चीज़ें यहाँ कांस्टेंट है,
पाई कांस्टेंट है फोर।
ठीक है, बोलो, ठीक है, दिख रहा है,
मास बदल सकता है।
चले आगे, बोलो, चले आगे। पेज नंबर टू है, फोटो लो। Four pi square M K square Z square E four upon N square H square. चलो जी मिटा रहा हूँ इसको, मिटा दूँ,
भाई खोल देना।
ओके। देखो तो हमने क्या कंक्लूजन निकाला, एनर्जी इन एनथ ऑर्बिट निकालना है तो फॉर्मूला है माइनस का four pi square M K square Z square E four upon N square H square, है ना, minus four pi square M K square Z square E four upon N square H square. Mass dependent है, है ना, कोई भी एनर्जी मास डिपेंडेंट होगी। इतनी बात तो समझ पा रहे होगे तुम लोग, बोलो। अब यहाँ पर बहुत सारी चीज़ें कांस्टेंट है, बहुत सारी चीज़ें क्या है, कांस्टेंट है ना। तो कांस्टेंट वैल्यूज़ क्या क्या हैं, four, four pi square M K square E four upon में एच स्क्वायर, अपॉन में एच स्क्वायर, ठीक है।
Pi square E four
तो बचेगा क्या, Z square upon N square, है ना।
energy directly proportional mass
वैसे भी आप ये देखें वेलोसिटी में जेड बाई एन आता था, वेलोसिटी में क्या आता था, जेड बाई एन, तो वेलोसिटी का स्क्वायर होगा, तो जैसे मान लो काइनेटिक एनर्जी हो गया, तो काइनेटिक एनर्जी में क्या होता था, वेलोसिटी का स्क्वायर, है ना, तो जेड बाई एन का भी स्क्वायर आ रहा है, चेक करो, जेड बाई एन का भी स्क्वायर आ रहा है।
velocity square
इतनी बात समझ आ रही क्या, Z square by N square, बोलो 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 बोलो, है कि नहीं। हाँ, तो ये सब कुछ कांस्टेंट है और इसकी वैल्यू कितनी आती है, माइनस का थर्टीन पॉइंट सिक्स, है ना, Z square upon N square electron volt per atom. आज इसकी बात हो भी गई है एक जगह, है ना, एक जगह बात हुई भी आज।
तो लिखे थे ना।
हाँ, पी ब्लॉक में भी थोड़ा सा समझाया कि एक जनरल एक्सप्रेशन होता है एनर्जी इन एनथ ऑर्बिट निकालने का, ठीक है ना, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt per atom. इसको चाहोगे तो आप बदल सकते हो किसमें, जूल्स में। जूल्स में बदलने के लिए थर्टीन पॉइंट सिक्स को मल्टीप्लाई करोगे किससे, इलेक्ट्रॉन वोल्ट से। अगर आपको कुलॉम में जाना, जूल्स में जाना है तो डिवाइड करोगे कि मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे या मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइड करोगे, डिवाइड करोगे मल्टीप्लाई करोगे। One electron volt is one point six zero two two, सही लिख रहा हूँ क्या ये, या गलत लिख रहा हूँ, बोलो। जूल में जाओगे मल्टीप्लाई, ठीक है ना, इलेक्ट्रॉन वोल्ट इतना ही तो होता है ना, हाँ ठीक है। तो मल्टीप्लाई कर दोगे तो कितना आ जाएगा, minus two point one eight minus eighteen Z square upon N square electron volt joule, joule per atom, yes joule per atom. हम्म, देखो ये कांस्टेंट वही है, ये कांस्टेंट वही है जो कि वेलोसिटी में था टू पॉइंट वन एट, पर वहाँ पर टेन के पावर एट हुआ करता था, यहाँ दस के पावर माइनस अट्ठारह है। बोलो ये बात समझ आ रही, ये बात समझ आ रही है क्या?
है ना। ओके, तो ये है minus two point one eight into ten के power minus eighteen Z square upon N square joules per atom. अच्छा, अगर इसको मैं किलो जूल पर मोल में बताऊं, अगर किलो जूल पर मोल है ना, ये कितने के लिए, पर एटम के लिए है, पर मोल मतलब पर एक मोल के लिए निकालना है। क्या करना होगा मुझे, क्या करना होगा इसका,
Six point zero two two Avogadro number से देखो।
एन ए से मल्टीप्लाई या एन ए से डिवाइड,
मल्टीप्लाई।
मल्टीप्लाई है ना, क्योंकि एक एटम के लिए, और आपको किसके लिए निकालना है, एक मोल एटम्स के लिए।
हाँ मल्टीप्लाई। एक एटम के लिए। एक मोल के लिए हाँ।
एक मोल के लिए मतलब एवोगैड्रो नंबर से मल्टीप्लाई करो, तो इसको मल्टीप्लाई करो एवोगैड्रो नंबर से, कितना हो जाएगा two point one eight into ten के power minus eighteen into N A की वैल्यू क्या आती है six point zero two two into ten के पावर ट्वेंटी थ्री, ये हो जाएगा Z square upon N square, क्या हो जाएगा ये जूल पर मोल, एक मोल का निकाला मैंने, समझ गया, एनर्जी पर मोल निकाल लिया मैंने, है ना।
नंबर से मल्टीप्लाई।
बोलो मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है, मल्टीप्लाई करके कितना आ रहा है, तेरह सौ बारह माइनस का तेरह सौ बारह है क्या, चेक करो,
फ़ोटो लिया रिटर्न
इधर का फोटो हो चुका था पहले का था ये, माइनस तेरह, यही आ रहा है ना, माइनस तेरह सौ बारह, स्टैंडर्ड डेटा है ये भी डायरेक्ट पूछा गया, तेरह सौ बारह Z square upon N square, kilo joule आ रहा होगा ना रे, या जूल आ रहा है, मुझे देख के बता, तेरह सौ बारह किलो जूल है, जूल है, बताना यार, जूल है किलो जूल है। हम्म, एनसीईआरटी में भी ये तो सवाल है क्लास इलेवेंथ के, किलो जूल ही होता है वैसे तो, हम्म, किलो जूल ही होगा, kilo joule confirmed, kilo joule ठीक है, किलो जूल ही है वैसे तो, इसमें देख लेना लिखा होगा कहीं, ठीक है ना। चलो, तो एनर्जी एनथ ऑर्बिट में अगर निकालना है तो आप देख सकते हो आपके पास डिफरेंट डिफरेंट वैल्यूज है, minus thirteen point six Z square upon N square electron volt per atom, या minus two point one eight into ten के power minus eighteen Z square by N square joules per atom, या माइनस तेरह सौ बारह Z square upon N square kilo joule per mole, ठीक है ना। चलिए अब इस पर हम क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, है ना। अच्छा, क्वेश्चन करने से पहले एक चीज़ और बताऊं कि अगर हमें रेशियो रिलेटेड प्रॉब्लम करना हो, रेशियो रिलेटेड क्वेश्चंस करने हो, है ना, तो रेशियो रिलेटेड क्वेश्चंस के लिए energy in first, energy of the first sample to the energy of the second sample, ठीक है ना, ये किस रेशियो में रहेगा, Z by Z, Z by N के होल स्क्वायर के रेशियो में ही रहेगा। मतलब हम बोल सकते हैं ये Z one square upon Z two square into N two square upon N one square के रेशियो में रहेगा, बोलो है कि नहीं।
और Z two square into N one N one square.
तो ऐसे क्वेश्चंस के लिए हम इस फॉर्मूले का यूज़ कर लिया करेंगे। तो आप बहुत सारे तरह के क्वेश्चंस करने जा रहे हैं, ठीक है ना। आप एक बार फोटो लें, we will try more questions now, ठीक है।
हो जाए तो बताओ। ओके, हम्म, चलिए आइए देखते हैं। ये जनरल फॉर्मूले पे भी ध्यान देना, ठीक है ना, कई बार पूछा गया।
याद करना पड़ेगा।
चलो देखो, सबसे पहले क्वेश्चन नंबर 1। देखो यार, जूल्स में वैल्यूज़ याद रखना मुश्किल होता है, तो बेहतर होगा आप इलेक्ट्रॉन वोल्ट के टर्म में वैल्यूज़ याद रखें, ठीक है ना। और जूल्स में बदलने के लिए इस रिलेशन का यूज़ कर लो, one point six zero two two into ten के पावर माइनस नाइनटीन, ठीक है ना। बात समझ आ रही क्या? ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 1 होगा कि कैलकुलेट, कैलकुलेट है ना, energy of nth orbit, energy of an electron, energy of an electron in, in hydrogen atom, in hydrogen atom when electron is present in, when electron is present in, when electron is present in, ठीक है। पहला बोलता है फर्स्ट एटम, फर्स्ट ऑर्बिट, ठीक है ना, second orbit, second orbit, इन ऑर्बिट्स में रखा हुआ है, आपको बताना है। थर्ड ऑर्बिट और फोर्थ ऑर्बिट, कम से कम ये चार तो याद ही होने चाहिए, पांच याद है तो और अच्छी बात है। हम्म, बता पाएंगे? एक हाइड्रोजन एटम के अंदर इलेक्ट्रॉन रखा हुआ है, ठीक है, अलग-अलग ऑर्बिट में, पहले, दूसरे, तीसरे, चौथे और पांचवें में। हमें बताना है कि energy in the nth shell क्या क्या है, energy in the nth orbit क्या क्या है, जल्दी बताओ। पहले का, पहले का, पहले का बस
अच्छा।
माइनस, और बताओ क्या आ रहा है, one point, one point five one, हाँ वन पॉइंट फाइव वन, फिर माइनस का पॉइंट एट फाइव, माइनस का पॉइंट एट फाइव और माइनस का पॉइंट फाइव फोर फोर, है ना। यही आ रहा है क्या? नहीं आ रहा क्या? ओके, फर्स्ट ऑर्बिट का मतलब एन की वैल्यू 1 रखनी है, एन की वैल्यू 2 रख देंगे, एन की वैल्यू 3 रख देंगे, एन की वैल्यू 4 रख देंगे और एन की वैल्यू 5 रख देंगे। सैंपल कौन सा है? <clears throat> हाइड्रोजन एटम। हाइड्रोजन एटम में जेड की वैल्यू क्या होगी? 1। तो अगर मैं एनर्जी निकालता हूँ, ठीक है ना, अलग अलग ऑर्बिट के लिए, तो एनर्जी ऑफ फर्स्ट ऑर्बिट निकालते हैं, ई वन निकालते हैं हाइड्रोजन एटम के लिए, ई वन निकालते हैं हाइड्रोजन एटम के लिए, कितना हो जाएगा? Minus thirteen point six into Z square, one का स्क्वायर अपॉन एन स्क्वायर, वन का स्क्वायर इलेक्ट्रॉन वोल्ट, है ना। एक ही एटम के अंदर निकाल रहे हैं हम लोग, ठीक है ना, तो पर एटम लिखने की जरूरत भी नहीं है। तो ये हो जाएगा minus thirteen point six electron volt, ठीक है। अगर मैं energy in the second orbit of hydrogen atom निकालता हूँ, ई टू निकालता हूँ हाइड्रोजन एटम में, तो minus thirteen point six into Z square, Z square की जगह पर तो वन स्क्वायर ही रहेगा बार बार, सैंपल बदलेगा तब 1 की जगह पर टू स्क्वायर थ्री स्क्वायर आएगा, सैंपल बदलेगा तब टू स्क्वायर थ्री स्क्वायर होता जाएगा, ठीक है ना, अपॉन टू का स्क्वायर, मतलब 4 गुना बढ़ जाएगा ना, या 4 गुना घट गया, बताना जरा, 4 गुना घट गया ना, बोलो।
चार गुना।
हाँ कान के नीचे मारोगे ना, हाँ चार गुना घट गया कि चार गुना बढ़ गया? चार गुना का बढ़ गया, ये भी नहीं समझ आ रहा रे। माइनस के साथ नीचे डिवाइड, माइनस के साथ डिवाइड करना मतलब बढ़ना, इतना भी नहीं समझ आ रहा। चार गुना बढ़ गया, लोग कह रहे घट गया। जैसे जैसे ऑर्बिट नंबर बढ़ता है वैसे वैसे एनर्जी बढ़ती है नहीं बढ़ती है? तो ये कम कैसे हो गया? तुम्हें लग रहा है कम हो गया, शर्म आनी चाहिए। माइनस तीन पॉइंट चार इलेक्ट्रॉन वोल्ट, ठीक है ना, तो ये बढ़ गया चार गुना, ठीक है। हाँ, energy of third orbit in hydrogen atom, बोलो कहता हूँ समझ आ रही बात, ठीक है ना। Minus thirteen point six into Z square one square upon three square, चल जाएगा ना, बोलो। हाँ नौ गुना कम हो गया ना, नौ गुना कम हो गया ना, अच्छा नौ गुना बढ़ गया।
बढ़ गया।
कितनी है वैल्यू इसकी? माइनस का five one, one point five one electron volt, ठीक है ना। Okay, energy of the fourth orbit in hydrogen atom, ठीक है ना। हाँ माइनस का thirteen point six into one square upon four का स्क्वायर, सोलह गुना कम हो गया है ना, माइनस का पॉइंट। हाँ बार बार बोलूँगा जब तक तुम लोग खुद ना बोल दो कि हाँ बढ़ गया, ठीक है ना, है ना। कुछ चीज़ें होनी चाहिए ज़िंदगी में जो बढ़नी चाहिए, है ना, ज्ञान नॉलेज, ठीक है। E five of hydrogen atom, ठीक है ना, पच्चीस गुना बढ़ गया क्या ये, पच्चीस गुना बढ़ गया क्या? हाँ हाँ ठीक है, तो ये कितना हो जाएगा बोलो, कितना हो जाएगा ये? Minus point five four four electron volt. बात समझ आ रही है क्या तुम्हें? पढ़े लिखे लोग हैं क्या हमारे पास, है ना, पढ़े लिखे लोग हैं। बात को समझो मैं क्या बोलना चाह रहा हूँ। ये चार वैल्यूज़ याद होंगे ना, पांच वैल्यूज़, तो अल्टीमेटली किसी भी तरह के सवालों को यू निपटाएंगे, यू समझ रहे हो क्या? अब मुझे बताओ खाली सैंपल बदलेगा तो जेड स्क्वायर टाइम्स का फर्क आएगा, बोलो सैंपल बदलेगा तो जेड स्क्वायर टाइम्स का फर्क आएगा। अगर energy in nth orbit of hydrogen atom था, हाइड्रोजन एटम था ये minus thirteen point six into one square upon N square, बोलो यही था ना, इलेक्ट्रॉन वोल्ट पर एटम, है ना, one square upon N square, logic समझ आ रहा? तो energy in nth orbit of hydrogen like जो रहा होगा गधों, ये रहा होगा माइनस थर्टीन पॉइंट सिक्स, है ना, into Z square upon N square. कितने टाइम्स का फर्क आया? जेड स्क्वायर टाइम्स का, है ना। तो मतलब अल्टीमेटली होगा क्या, जेड स्क्वायर टाइम्स, ये चार वैल्यूज याद हैं, तो अगर हीलियम प्लस के लिए निकालना है तो चार गुना करेंगे, क्यों करेंगे?
चार गुना करेंगे।
जेड स्क्वायर टाइम्स दो का स्क्वायर, यहाँ भी दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर, दो का स्क्वायर।
जेड स्क्वायर दो का
नहीं समझ आ रहा ना, नहीं समझ आ रहा ना, है ना। अ-, अगर यही लिथियम टू प्लस होता तो जेड का स्क्वायर मतलब तीन का स्क्वायर, नौ गुना करते चलते। बोलो बोलो बोलो, अरे बोल दो। हाँ जी समझ आए आपको बात, है ना, अच्छे से, ठीक है। तो हम ये बोल सकते हैं कि energy in nth orbit of hydrogen like samples, Energy in nth orbit of hydrogen like sample is nothing but Z square times energy in nth orbit of hydrogen atom. इसीलिए चार वैल्यूज याद रखने ज़रूरी है आपके लिए, ताकि आंसर आप जल्दी जल्दी कैलकुलेट कर सकें, है कि नहीं, है ना। पुराने अगर फॉर्मूलेज याद हों तो velocity in nth orbit of hydrogen like अगर आपको याद हो तो ये कितने टाइम्स था, जेड टाइम्स था, जेड टाइम्स था। नहीं समझ पा रहे हो क्या, नहीं समझ पा रहे हो क्या, दोनों सामने सामने होते हैं ना भाई, जेड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, जेड के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल था, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो, है ना। ये जेड बाई एन था तो ये Z square by N square था, ये जेड बाई एन था तो ये Z square by N square था। नहीं आ रहा क्या समझ? रेडियस में एन स्क्वायर बाई जेड था, रेडियस में एन स्क्वायर बाई जेड था। देखो मैं भूलने नहीं दूंगा क्योंकि मैं भी जब स्टूडेंट रहा हूँ तो मुझे पता है कि ये डिपेंडेंसी हम अक्सर कंफ्यूज होते रहते हैं कि रेडियस में एन स्क्वायर जेड था कि जेड बाई एन स्क्वायर था कि Z square by N square था, इसी में खेल जाते हैं, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो। और इसी बात का फ़ायदा उठाते हैं एग्जाम वाले। बोलो, होता है ना आपके साथ भी ये, होता है ना आपके साथ भी ये? कह रहे नहीं होता, हम आपसे ज़्यादा पढ़ाकू हैं। Radius in nth orbit of hydrogen atom, हाँ एन स्क्वायर बाई जेड है तो बाई जेड है ना, फॉर्मूले में एन स्क्वायर बाई जेड था तो बाई जेड।
by
ये समझ आ गया क्या? तीनों फॉर्मूले एक बार फिर से लिख दिया रिलेशन, बोलो भैया। हाँ ओके ओके, तो अब हम देखने जा रहे हैं अगर यही सैंपल होता है आपका दूसरा, ठीक है ना, कहता है कि वो ई वन निकालो आप हीलियम प्लस के लिए, हीलियम ई वन निकालो आप हीलियम प्लस के लिए, मतलब एक इलेक्ट्रॉन है जो कि हीलियम प्लस सैंपल में पहले ऑर्बिट में घूम रहा है, चक्कर लगा रहा है, ठीक है ना, तो इसका कितना हो जाएगा E one of hydrogen atom, yes multiplied by Z square, मतलब टू का स्क्वायर टाइम्स, मतलब चार गुना माइनस तेरह पॉइंट छः का, नहीं आना समझ, तेरह चौके बावन, चार चौके चौबीस, माइनस चौवन पॉइंट चार, माइनस चौवन पॉइंट चार, बोलो आएगा क्या इतना, आएगा क्या इतना, है ना। हाँ मतलब इसका कितना टाइम से वो देख सकता हूँ,
एनर्जी घट गया,
घट गया कि बढ़ गया,
घट गया,
कम है।
तो दूर जा रहा था घट रहा है।
दूसरे सैंपल की बात हो रही है, यहाँ सैंपल ही बदल गया, यहाँ तो सैंपल ही बदल गया ना, है ना। अगर E two of helium plus निकाल रहे हो तुम, E two of helium plus, तो E two of hydrogen atom में आप टू के स्क्वायर टाइम्स मल्टीप्लाई करेंगे। बोलिए बात समझ आ रही क्या, है ना। हाइड्रोजन एटम के सेकंड ऑर्बिट की वैल्यू कितनी थी, माइनस तीन पॉइंट चार, और इसको चार गुना कर दिया तो माइनस तेरह पॉइंट छः ही हो गया ना, माइनस तेरह पॉइंट छः ही हो गया ना। हाँ मतलब, मतलब, मतलब जितनी एनर्जी हाइड्रोजन के सैंपल में पहले ऑर्बिट में एक इलेक्ट्रॉन की थी उतनी एनर्जी हीलियम प्लस के दूसरे में है। बोलिए हाँ कि ना, क्योंकि जेड बाई एन की वैल्यू दो स्क्वायर बाई दो स्क्वायर हो जाएगा, दो स्क्वायर बाई दो स्क्वायर हो जाएगा, वो एक स्क्वायर बाई एक स्क्वायर था, वो तीन स्क्वायर बाई तीन स्क्वायर हो जाएगा लिथियम टू प्लस के, मतलब इतनी एनर्जी लिथियम सैंपल में तीसरे में मिलेंगी। बोलो तीसरे में मिलेंगी। नहीं समझ रहे हो क्या, नहीं समझ रहे हो क्या गधो?
E three of helium plus, E three of helium plus is nothing but E three of hydrogen atom multiplied by three का स्क्वायर टाइम्स, बोलो है ना, थ्री का स्क्वायर टाइम्स, कोई दिक्कत नहीं ना। तो ये हो जाएगा माइनस का, माइनस का कौन सी वैल्यू याद करिए आपने, एक पॉइंट पाँच वन, वो अभी ऊपर देख रहा हूँ मैं, पर ऊपर देखने की ज़रूरत नहीं है, है ना, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो।
एक पॉइंट पाँच
कितना आ जाएगा ये, कितना आ जाएगा ये,
ऊपर वाला माइनस तीन पॉइंट फोर
माइनस तेरह पॉइंट पाँच नौ, यही है क्या, बोलो। हाँ अरे नौ का डेढ़ गुना कर दो ना, साढ़े तेरह होता है, नौ का डेढ़ गुना साढ़े तेरह होता है ना, और यहाँ पॉइंट जीरो वन है तो पॉइंट जीरो नाइन आ गया, ठीक है, समझ गए। हम्म, next E four of helium plus कितना हो जाएगा, हाँ डायरेक्ट बोलो,
जीरो पॉइंट एट फाइव
कौन सी वैल्यू याद है, माइनस का पॉइंट एट फाइव याद है, चार ही वैल्यू तो है, माइनस तेरह पॉइंट छः, माइनस तीन पॉइंट चार, माइनस एक पॉइंट पाँच one, minus point eight five, minus point five four four, ये चार वैल्यूज याद करने हैं बस, और कुछ नहीं, ठीक है। चार स्क्वायर, तो ये कितना हो जाएगा, माइनस का एट फाइव मल्टीप्लाई कर दो चार के स्क्वायर से, सोलह से, है ना, सोलह गुना कर दो पॉइंट एट फाइव को, सोलह गुना कर दो पॉइंट एट फाइव को, तेरह पॉइंट छः ही है, तेरह पॉइंट छः ही है, बोलो बोलो।
तेरह पॉइंट पॉइंट सिक्स
पक्का, जेड स्क्वायर टाइम से तो करना होता है, सब गलत करवा रहे हो। यहाँ पर ये चार ही गुना तो होगा, चार ही गुना तो होगा, क्या करवा रहे, चार ही गुना तो होगा ना हीलियम का तो, हाँ चार गुना करना है, डेढ़ का चार गुना बोलो, है ना, डेढ़ का चार गुना कितना, छः होता है ना, छः पॉइंट जीरो चार, यही आ रहा है क्या, बोलो भाई, ये बस चार गुना तो बढ़ाना है ना हमें, हाँ इसका कितना हो जाएगा, तीन पॉइंट चार, समझ गया क्या, अरे भाई चार गुना बस बढ़ाना है इस वैल्यू को, ठीक है ना, समझ गया तो बताओ, है ना।
तीन पॉइंट चार
हाँ इन क्वेश्चंस को देखो, हाँ रैंडम क्वेश्चन है ज़रा देखो। अगर मैं पूछता हूँ E three of L I two plus निकालो, E three of L I two plus निकालो तो निकाल लेंगे, है ना। E three of L I two plus बताओ कितना आएगा,
minus one point five into
बोले इतना ही रह जाएगा क्या, है ना, क्योंकि जेड स्क्वायर भी कितना है, जितना एन स्क्वायर है भाई, जेड बाई एन का रेशियो सेम है तो Z square by N square भी रेशियो है ना।
हम्म, सही।
मतलब E two of H E plus भी कितना था, इतना ही था, माइनस तेरह पॉइंट छः, है ना। हाँ, E one of hydrogen atom कितना था, इतना ही था, माइनस तेरह पॉइंट छः। ये समझ रहे हो ना क्यों लिखा है मैंने, ये समझ रहे हो ना क्यों लिखा है, ये समझाने के लिए कि हाँ इनमें इलेक्ट्रॉनों के अगर रेशियोज के क्वेश्चंस आएंगे तो one is to one is to one ही रह जाएगा, one is to one is to one, ठीक है। पेज नंबर बोलो कहाँ पर, क्या यहाँ पर, हाँ यस, ये यस एग्जैक्टली, ये टू के स्क्वायर्स हैं खाली, है ना, हमने कामा का दिमाग नहीं चलाया। हम्म, रात के बारह बजे पढ़ोगे यही होगा। कैमरा ऊपर भाई, तेरे साथ बड़ा प्रॉब्लम है यार, कैमरा ऊपर कैमरा नीचे। हो गया सौरभ, ले लिया? हम्म, ओहो रिचार्ज कराया क्या अभी? ओहो कोई नहीं, ये तो तुझे आता है भाई, तू तो चैंपियन है। फिर से अंडर कॉन्फिडेंट पिटेगा तू। Be a champion, be a C, ठीक है। <laughs> कल से टी शर्ट पे तुम्हारे यहाँ सी लिखा हुआ होना चाहिए, ठीक है। लोग कुछ भी कहें फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए, बताना क्योंकि तुमने सी मतलब चैंपियन सोचा है, ठीक है ना। हाँ, और ज़्यादा उनको शक हो तो सी एच लिख देना, ठीक है ना।
यू C H
हाँ, सी एच यू क्यों लिखेगा भाई, ठीक है। हाँ, चलो हाँ नहीं नहीं, क्वेश्चन ये है कि calculate, calculate kinetic energy and potential energy of an electron in second Bohr orbit, second Bohr orbit of lithium 2 plus n.
ये भी लिखवा दो।
क्या कर रहा है मोहित? हम्म। लो भाई फोटो, मतलब फोटो नहीं, सॉल्व सॉल्व सॉल्व।
संडे को सुबह क्लास होती है।
हाँ वहाँ बताइए काइनेटिक एनर्जी के बराबर, लेकिन माइनस में है, माइनस में है, बोलिए टोटल एनर्जी माइनस में है तो काइनेटिक एनर्जी इसका जस्ट ऑपरेट कर देना, बोलो है ना, बोलो हम्म, है ना। और पोटेंशियल एनर्जी के लिए क्या करना है, potential energy, potential energy के हाफ होता है, मतलब पोटेंशियल निकालने के लिए डबल करना होगा इनको, माइनस के साथ ही लिख रहा हूँ मैं कि इन दोनों, ये दोनों का आंसर माइनस में ही आता है, इन दोनों का आंसर माइनस में ही आता है, ठीक है ना।
plus by square total energy
खैर तो सबसे पहले आप तो टोटल एनर्जी निकाल दो, ई एन निकाल दो, ई एन निकाल लो। ई एन निकालने के मतलब टोटल एनर्जी निकाल रहा हूँ, किसका निकालना है आपको, second Bohr orbit of lithium two plus, second Bohr orbit of lithium two plus, तो माइनस थर्टीन हाँ second Bohr orbit of lithium two plus निकालते हैं।
ई टू निकालना है एल आई टू प्लस का, एल आई टू प्लस का कितना हो जाएगा, E two of hydrogen atom into nine into nine. बोलो ये तो समझ रहे होगे ना। हाँ, second Bohr orbit of hydrogen atom में एनर्जी कितनी है, second Bohr orbit of hydrogen, hydrogen three point four into nine, सही है ना, है ना, electron volt minus thirty point six. हाँ इतनी बात समझ आ रही। तो ये टोटल एनर्जी है ना गधो, ये टोटल एनर्जी है ना, तो काइनेटिक एनर्जी इतना ही रहेगा लेकिन प्लस में रहेगा।
थर्टी पॉइंट सिक्स
समझ आ गया कि नहीं आ गया?
और फिफ्टी पॉइंट थ्री माइनस।
ठीक है, और पोटेंशियल एनर्जी इसका डबल हो जाएगा, डबल हाफ क्यों कह रहा है, डबल 61.2 माइनस में ही दोगे आंसर, है ना। कुछ समझ आ गया बोलो, ये भी समझ आ गया। हम्म, तो इस सवाल में ज़्यादा कुछ करना नहीं था, जस्ट रिलेशन का यूज़ करना था और कुछ नहीं, ठीक है ना। हाँ <clears throat> अब देखो क्वेश्चन है, ठीक है ना, calculate ratio of energy, calculate ratio of energy of electron, calculate ratio of energy of electrons, of electrons in पहला first Bohr orbit, first Bohr orbit of hydrogen atom and third Bohr orbit of lithium two plus, of lithium two plus. Charge नहीं है क्या भाई? हम्म, मोहित चार्ज नहीं है बिल्कुल,
बैटरी लगी छोड़ रखी थी आपने।
पता नहीं लास्ट जुबैर ने रखे थे, वो यूज़ किया था कैमरा, इसलिए वो चार्ज नहीं। हाँ सही है। कितनी परसेंटेज चार्ज है?
तेल लगा है, सेटिंग छेड़ रखी है सर।
सेटिंग मैनुअल वो कर रखा है ना, मैनुअल कर रखा है इसलिए
नहीं वैसे भी छेड़ रहा है।
मुझे नहीं पता, वैसे किसी ने यूज़ नहीं किया है। Second Bohr orbit of helium plus ion and second Bohr orbit of lithium two plus ion, ठीक है। नेक्स्ट है आपका, देखते हैं third Bohr orbit of hydrogen atom and fourth Bohr orbit of hydrogen atom, है ना। First Bohr orbit of L I two plus ion and third Bohr orbit of H A plus ion. हाँ जी, ये रेशियो वाले क्वेश्चंस हो जाएंगे क्या, बताइए जल्दी।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि if the energy of an electron, of an electron in second Bohr orbit, second Bohr orbit of hydrogen atom, of hydrogen atom is x, है ना, if the energy of an electron in second Bohr orbit of hydrogen atom is x, then calculate, then calculate energy, energy of an electron, of an electron in third Bohr orbit, third Bohr orbit of Li2 plus ion. हो जाएगा। एन स्क्वायर के इनवर्सली प्रोपोर्शनल। तो आपको ई वन लेना है किसका, हाइड्रोजन एटम का, है ना, और ई थ्री लेना है किसका, लिथियम टू प्लस का,
हम्म। वन आएगा इसका भी वन।
है ना। तो ये नीचे तो वन ही हो गया ना, Z square by N square, इसका भी वन ही हो गया, वन बाई वन आ रहा होगा, बोलो।
हम्म।
हाँ, दोनों पे तो बराबर ही होता है, हमने सीखा है अभी अभी एक कंसेप्ट सिखाया था, Z square by N square का रेशियो जिसका बराबर उसका ये भी बराबर है ना। देखो हाँ, ई टू किसका लेना है, एच ई प्लस का, तो वन ही हो जाएगा, ऊपर तो वन ही हो जाएगा, ठीक है ना। और ई टू किसका लेना है, एल आई टू प्लस का, एल आई टू प्लस का, तो ये कितना हो जाएगा, Z square by N square का मतलब हो जाएगा नीचे तीन का स्क्वायर और ऊपर हो जाएगा एन स्क्वायर टू का स्क्वायर, तो ये चार बटे में नौ आया होगा। आया है क्या सभी का, आया है क्या सभी का? हाँ, नेक्स्ट ई थ्री किसका लेना भैया, हाइड्रोजन एटम का, है ना।
तीन बाई नाइन।
ई फोर ऑन है, है ना, ई फोर लेना है किसका, हाइड्रोजन का, है ना।
ऑन ऑन
मतलब यहाँ पर जेड पर तो डिपेंडेंसी है ही नहीं, तो एन के इन्वर्सली प्रोपोर्शनल हो जाएगा, चार स्क्वायर ऊपर और तीन स्क्वायर नीचे, सोलह बटे में सत्ताईस, सोलह बटे में नौ, सॉरी सोलह बटे में नौ, सोलह बटे में नौ, ठीक है ना, sorry sorry sorry.
सोलह
E one of L I two plus, E one of L I two plus और E three of H E plus, बोल दो हाँ या ना, ठीक है ना। Z square by N square बोला ना, Z square by N square बोला है ना, तो तीन का स्क्वायर ऊपर, दो का स्क्वायर नीचे, एन का स्क्वायर देख लो, तीन का स्क्वायर ऊपर, फिर क्या कर रहा हूँ मैं, हाँ तीन का स्क्वायर ऊपर और एन का स्क्वायर वन का स्क्वायर, है ना, नौ नौ इक्यासी बटे में चार, इक्यासी बटे चार, बोलो यही आ रहा है क्या, एटी वन बाई फोर सबका आ रहा होगा, बिल्कुल सही जवाब, आपको मिलते हैं दो रुपये।
इक्यासी बाई टू आ रहा है। इक्यासी बाई चार हाँ।
Okay, if the energy of an electron in second Bohr orbit of hydrogen atom is x, then calculate the energy of an electron in third Bohr orbit of Li2 plus. तो आपको निकालना है E3 of Li2 plus, आपको निकालना है E3 of Li2 plus, आपको दिया है E2 of hydrogen atom, ठीक है। इसको अगर रेशियो वाइज चलेंगे तो Z square by N square, तीन का स्क्वायर बटे में तीन का स्क्वायर बटे में एक का स्क्वायर, है ना। अब एन स्क्वायर, एन स्क्वायर का इन्वर्सली प्रोपोर्शनल टू का स्क्वायर बटे में थ्री का स्क्वायर, उड़ा दो उड़ा दो, ये रेशियो चार बटे एक है। और इसमें से कौन सा दे रखा है हमें, E two of hydrogen atom दिया हुआ है, E two of hydrogen atom दे रखा है, बोलो यही दे रखा है क्या एक्स, यही दे रखा है क्या एक्स, है ना। तो जब इसको हम पुट करेंगे तो फोर एक्स आ जाएगा। तो ये हो गया E three of L I two plus, E three of L I two plus equal to four times X. Is this the answer? बोलो। ओके लो भाई फोटो, पेज नंबर पाँच। जिंदगी इम्तिहान लेती है। चले आगे, बोल दो हाँ या ना में जवाब दो। चले आगे मोहित, इसको बंद कर, ठीक है ना। हाँ चले आगे, चलिए जी। अब देखिए ये टॉपिक आपको समझ आ गया एनर्जी कैलकुलेशन पर भी। बोलो बोर्स के ये बेसिक चीज़ें समझ गए ना, केमिस्ट्री वाले पार्ट में जितना कुछ है, है ना। चलिए जी, अब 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 क्या है कि हमें दो चीज़ें समझनी हैं। वो है इलेक्ट्रॉन जब जंप करता है ऊपर से नीचे और नीचे से ऊपर, ठीक है, तो वो एक्चुअली कुछ एनर्जी लिबरेट या कुछ एनर्जी एब्जॉर्ब करता है, और ये एनर्जी एब्जॉर्ब या एमिट करता है वो इन टर्म्स ऑफ फोटोन। क्या हम ये सब जानते हैं?
रेडियल ट्रांजिशन
क्या हम पहले से भी जानते हैं? ट्रांजिशंस की बात हो रही है, है ना। We are going to understand the terms electronic transitions. Colour वलर के कॉज में भी इसका यूज़ हम लोग कर रहे थे, है ना।
वाइट होता है जो
हम्म, इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस, ठीक है ना। इलेक्ट्रॉनिक ट्रांजिशंस दो तरह के होते हैं, excitation and de excitation. Excitation and de excitation, बोलो है कि नहीं? बोलो excitation and de excitation. Excitation of electron का मतलब होता है लोअर एनर्जी ऑर्बिट से हायर एनर्जी ऑर्बिट पर जंप कर जाना। बोलो ये बात समझ रहे हैं हम, समझ पा रहे हैं क्या? एक्साइट करना है, है ना। क्या तुम अपने लाइफ में एक्साइटेड नहीं हो? हाँ, यस सर, एक्साइटेशन, ठीक है। सो एक्साइटेशन मीन्स, है ना, electronic jump, electronic jump from low energy orbitals, low energy orbits, low energy orbits to high energy orbits, to high energy orbits. बोलो है कि नहीं? इस काम में, इस काम में एनर्जी एब्जॉर्ब होगी या एनर्जी रिलीज होगी? आप बताइए। लो एनर्जी से हाई एनर्जी जाना है भाई साहब, हाँ पहले लो एनर्जी पर आप हो, आपकी एनर्जी खुद कम है, लेकिन जंप करके जाना है ऊपर, तो जब आप ऊपर जंप कर रहे हो तो मतलब आपकी एनर्जी बढ़ानी पड़ेगी। Because postulate ये भी है कि इतने सारे इनफाइनाइट ऑर्बिट्स होते हैं। पॉस्टुलेट बोहर्स का ये भी था कि भाई इलेक्ट्रॉन हर ऑर्बिट में रिवॉल्व नहीं करता है, है ना। इलेक्ट्रॉन हर ऑर्बिट में रिवॉल्व नहीं करता है, इलेक्ट्रॉन उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है जिससे उसकी एनर्जी मैच करती हो। आपके पास इनफाइनाइट ऑर्बिट है, हर ऑर्बिट की पर्टिकुलर एनर्जी फिक्स है, तो इलेक्ट्रॉन उसी ऑर्बिट में रिवॉल्व करेगा जिससे उसकी एनर्जी वैल्यू मैच करती होगी।
मैच करती है।
बात समझ रहे हो ना? तो कहने का मतलब अगर वो नीचे वाले ऑर्बिट में है जहाँ माइनस तेरह पॉइंट छः है और उसको जाना है दूसरे पर जहाँ एनर्जी वैल्यू माइनस तीन पॉइंट चार, तो इसकी एनर्जी बढ़ानी होगी कुछ एक्स्ट्रा एनर्जी दे करके। कितनी एनर्जी देनी पड़ेगी? जितनी एनर्जी का गैप है, जितनी एनर्जी का गैप है पहले और दूसरे में। समझ पा रहे हो या नहीं समझ रहे हो?
अगर मैं बोल रहा हूँ कि पहले से दूसरे पर ले जाना है तो पहले और दूसरे में कुछ एनर्जी का अंतर तो है ना भाई, तो वो जो एनर्जी डिफरेंस है उतनी एनर्जी के बराबर वो एनर्जी एब्जॉर्ब करेगा। किस फॉर्म में एब्जॉर्ब करेगा?
तब उस
फोटॉन्स के फॉर्म में, समझ रहे हो क्या?
फोटॉन्स के फॉर्म में।
और जब वो ऑलरेडी हायर एनर्जी ऑर्बिट पे पड़ा है और आना उसको ग्राउंड एनर्जी पर है, मतलब ग्राउंड स्टेट पर है या कहीं भी नीचे आना है, तो वो कुछ एनर्जी रिलीज करेगा। किस फॉर्म में एनर्जी रिलीज करेगा? फोटॉन्स के फॉर्म में। तो ये जो फोटोन एमिट आउट हुआ है, इसके भी वेवलेंथ के बारे में भी पूछा जाता है, इसका वेवलेंथ निकालो, समझ लो।
वही हायर
खैर आप बात को समझ के चलेंगे। Electronic jump from lower energy orbit to higher energy orbit, ठीक है ना। Energy is absorb, energy is absorb in the form of photons, in the form of photons of suitable frequency या wavelength, in the form of photons of suitable, photons of suitable energy, photons of suitable frequency, please ध्यान दो, फ्रीक्वेंसी और वेवलेंथ। हर फोटॉन एब्जॉर्ब करने से जंप नहीं होगा, वही फोटॉन जो इतनी एनर्जी प्रोवाइड कर सके जितनी की रिक्वायर्ड है लोअर से हायर जाने के लिए, है ना, उस प्रोसेस को हम लोग एक्साइटेशन बोलेंगे। जैसे मान लो ये आपका हायर एनर्जी ऑर्बिट है और मान लो ये आपका लोअर एनर्जी ऑर्बिट है, समझ रहे हो क्या? ठीक है, तो this is high energy orbit, this is high energy orbit, high energy orbit, इसकी एनर्जी ई टू मान लो, कितने मान लो ई टू, और ये कितना है लो एनर्जी ऑर्बिट, बोलो इसकी एनर्जी ई वन मान लो, कितनी मान लो ई वन, है ना। तो अब मैं क्या कह रहा हूँ वो समझो, इसको एन टू बोल देते हैं और इसको एन वन बोल देते हैं, समझ रहे हो नहीं समझ रहे हो? ठीक है ना। अब आपका इलेक्ट्रॉन यहाँ नीचे पड़ा हुआ था, आपका इलेक्ट्रॉन कहाँ पड़ा है? नीचे, इधर को पड़ा हुआ है, समझ रहे हो क्या? आपका इलेक्ट्रॉन इधर है। अब मैं कह रहा हूँ इसको ना इधर से उधर ले जाओ, मतलब नीचे से ऊपर ले जाओ, तो इसको कितनी एनर्जी चाहिए होगी? जितनी एनर्जी का डिफरेंस है, मतलब हायर माइनस लोअर, मतलब E two minus E one, E two minus E one, इतनी एनर्जी अगर एब्जॉर्ब करेगा तब जाकर के ये जंप करके ऊपर चला जाएगा। बोलो है कि नहीं, है कि नहीं, है कि नहीं? लेकिन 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 इसको ये एनर्जी देगा कौन? एनर्जी देगा भाई रेडिएशंस के थ्रू कोई ना कोई फोटोन, तो कोई ना कोई फोटोन आएगा, है ना। तो ये जो फोटोन इस पर फॉल कर रहा है, इसको करना ये है कि ये फोटोन उतनी एनर्जी प्रोवाइड करेगा जितना इसको चाहिए था, मतलब जितना गैप था, मतलब इसकी ये जो एनर्जी का गैप है ना, उसकी वैल्यू इस एनर्जी ऑफ फोटोन के बराबर होगी।
एनर्जी गैप
और फोटोन की एनर्जी हम कैसे निकाल सकते हैं?
वो नीचे सी अपॉन
इसके लैम्डा से, इसकी फ्रीक्वेंसी से, बोलो है कि नहीं, बोलो है कि नहीं, है ना। तो for excitation, for excitation, for excitation energy जो रिक्वायर्ड है, एनर्जी जो रिक्वायर्ड है, क्या सब लोग देख रहे हैं यहाँ पर? एनर्जी जो रिक्वायर्ड है वो कितना चाहिए होगा? E two minus E one चाहिए होगा कि नहीं? E two minus E one चाहिए होगा कि नहीं? भाई जो एनर्जी का अंतर है उतने, हम तो मैग्नीट्यूड की ही बात करेंगे ना भाई, हम तो मैग्नीट्यूड की ही बात करेंगे कि इतनी एनर्जी एब्जॉर्ब हुई है, है कि नहीं? और यही किसके बराबर है? यही एच सी बाई लैम्डा के बराबर। बोलो बोलो, ये फोटोन उतनी एनर्जी दे रहा होगा। नहीं समझ पा रहे हो क्या? गधों गधों बोलो, है ना? हाँ हाँ। अब एक प्रोसेस होता है डी एक्साइटेशन। कौन सा प्रोसेस होता है? De excitation. De excitation, de excitation क्या है? Just opposite of excitation. Excitation में इलेक्ट्रॉन जंप कर रहा था लो से हाई, और यहाँ पर इलेक्ट्रॉन जंप करेगा हाई टू लो, है ना? तो electronic jump, electronic jump from high energy, high energy orbit. देखो यहाँ पर आपका इलेक्ट्रॉन जंप करेगा हायर ऑर्बिट से, हायर एनर्जी ऑर्बिट से लोअर एनर्जी ऑर्बिट, तो वो कुछ एनर्जी अपनी कम करेगा, कम करेगा मतलब रिलीज करेगा।
रिलीज़ करेगा।
किस फॉर्म में रिलीज करेगा? फोटॉन्स के।
फोटॉन्स के फॉर्म में।
तो रिलीज फोटोन की वेवलेंथ पूछ सकता है, या एब्जॉर्ब फोटोन की वेवलेंथ या फ्रीक्वेंसी पूछ सकता था, बोलो है कि नहीं? So electronic jump from higher energy orbits to low energy orbits, low energy orbits.
orbit.
सब लोग जाग रहे हैं या सो गए? कई लोग होते हैं जो लीड लगा के सो जाते हैं, लीड लगा के सो जाते हैं, है ना? हाँ, सुबह तक एहसास होता है कि ओ हो हो सब खो दिया हमने, तो ज़िंदगी में कुछ रहा नहीं अब हमारे। असद, आस्था, बुशरा, दीपिका, देव, फिज़ा, देव भाई सुन रहे हो? लाइबा, खुशी कौश, खुशी, खुशी कौशिक, मसीरा, नेहा, निदा, निखिल, रिया, सबा, इफ्रा, साहिल, विक्टोरियन, सौरभ, शफक, शुभम, शुभी, स्नेहा, स्नेहा, स्पर्श, तहामी, विधि, विश्वेश, सबका नाम ले लिया। हम्म, चलो ठीक है। Electronic jump from higher energy orbits to low energy orbits, ठीक है ना? इसमें एनर्जी क्या होगी? रिलीज होगी। Energy is released, energy is released in the form of photons, in the form of photons.
In the form of photon. Photon.
बताओ ये बात समझ आ रही है क्या? In the form of photons, है ना, ऑफ सूटेबल वेवलेंथ्स, ठीक है ना। देखिए ये अगर हायर एनर्जी ऑर्बिट है और ये लो एनर्जी ऑर्बिट है, ठीक है, बात समझ पा रहे हो? ये एन वन है और ये क्या है, एन टू है। तो आपका इलेक्ट्रॉन कहाँ है? खुशी समझ आ रहा है, खुशी कौशिक, है ना, काफ़ी दिन से ये गायब है। हम्म, इलेक्ट्रॉन आपका हायर एनर्जी ऑर्बिट पर रखा हुआ है, समझ रहे हो ना, उसकी ऑलरेडी एनर्जी हायर है, तो उसको नीचे आने के लिए कुछ एनर्जी देनी होगी। It will have to release some energy, some amount of energy, ठीक है ना। सो ये डी एक्साइट करता है, डी एक्साइट का मतलब नीचे आ जाता है, लौट कर आ जा, लौट कर अपने घर आ जा, ओ नादान परिंदे, ठीक है ना। तो ये इलेक्ट्रॉन जो है अपनी एनर्जी को रिलीज करेगा, किस फॉर्म में करेगा, फोटॉन्स। तो फोटॉन्स की जो वेवलेंथ रही होगी उसके बारे में पूछ सकते हैं, या जो फ्रीक्वेंसी रही होगी उसके बारे में पूछ सकते हैं। बोलो है कि नहीं, बोलो है कि नहीं। तो यहाँ ये हायर एनर्जी पर था ई टू, लोअर एनर्जी पर है ई वन। अभी भी जो एनर्जी रिलीज कर रहा है, है ना, for de excitation, during de excitation कुछ एनर्जी रिलीज हुई होगी, बोलो भाई, है ना, during excitation, de excitation, during de excitation, During de excitation energy release जो हुई होगी, एनर्जी रिलीज जो हुई होगी वो कितनी रिलीज होगी भाई? Again E two minus E one ही निकालूंगा मैं। हाई भाई डिफरेंस ही तो लेना था भाई, डिफरेंस ही तो लेना था, इतना था, इतने पर रिलीज हो गया।
डिफरेंस
बोलो अगर ये वैल्यू मान लो माइनस तीन पॉइंट चार है और ये माइनस तेरह पॉइंट छः है, तो जो अंतर आएगा वो दस पॉइंट दो का आएगा। प्लस में अंतर ही तो लेना है यार, उसको माइनस से क्या लेना देना, उसको माइनस से क्या लेना देना, समझ लो क्या? You just have to calculate the difference and the difference is calculated from बड़ी वैल्यू माइनस छोटी वैल्यू, बड़ी वैल्यू माइनस छोटी वैल्यू। बोलिए बोलिए बोलिए।
और वही एनर्जी नीचे वाला ऑर्बिट में कन्वर्ट हुई है तो पता लगेगा।
हाँ, और ये एनर्जी किस फॉर्म में रिलीज हुई है? फोटॉन्स, तो ये एच न्यू या एच सी बाई लैम्डा। समझ गए या नहीं समझ गए? क्या ये कहानी समझ आई है, है ना? यहाँ पर कुछ ट्रांजिशंस जो पॉसिबल हैं, some transitions, listen here, transitions जो एक्साइटेशन को शो कर रहे हैं। एक से दो पर जाना, बोलो, एक से तीन पर जाना, बोलो, एक से चार पर जाना, ये सब क्या है? एक्साइटेशन है, बोलो, एक्साइटेशन है, है ना? अच्छा, एक से, एक से दो पर जाने के लिए अगर एनर्जी पाँच जूल लगी होगी, है ना, तो दो से एक पर आने में भी एनर्जी रिलीज हो गई होगी पाँच ही जूल, पाँच ही जूल रिलीज हो गई होगी, है ना? हाँ, तो ये, ये कॉमन सेंस की बात है कि हमें अंदाज़ा है कि कौन सी रिलीज है और कौन सी एब्जॉर्ब्ड है, ये अंदाज़ा है हमें, ठीक है ना। उसके लिए माइनस और प्लस के फॉर्म में कैलकुलेट करने की क्या ज़रूरत है भाई, ठीक है ना। दो से एक है ना, या तीन से एक, या फिर चार से एक। अच्छा, एक बात और भी आप लोग जानते होंगे, एक पर आना मतलब पहले ऑर्बिट पर लौट करके आना, हम कहते हैं ग्राउंड स्टेट पर आ गया। कहाँ गया?
ग्राउंड।
ग्राउंड स्टेट पर, है ना। So n equals to 1 is also known as ground state, n is equals to 1 is also known as ground state. और वही n equals to 2 को हम फर्स्ट एक्साइटेड स्टेट बोलते हैं, n equals to 3 को हम लोग सेकंड एक्साइटेड स्टेट बोलते हैं, n equals to 4 को हम लोग थर्ड एक्साइटेड स्टेट बोलते हैं। क्या इतनी बात पता है? जो भी एक्साइटेड स्टेट बोलूँगा तो ऑर्बिट नंबर निकालने के लिए एक बढ़ा लेना, एक बढ़ा लेना। अगर मैंने बोला छठे एक्साइटेड स्टेट पर गया तो सातवें ऑर्बिट पर गया है भाई, सातवें ऑर्बिट पर गया है। लॉजिक समझ आता है, बातचीत सही है तुम्हारी केमिस्ट्री से ना, बातचीत कैडी कर रखी है ना, बोलो, है ना। हम्म, केमिस्ट्री से बिल्कुल बातचीत बनाए रखें, हम्म, कोई नाराज़गी नहीं इस सब्जेक्ट से, है ना। बहुत ही भोला भाला सा सब्जेक्ट है यार, है ना। प्यार दो प्यार लो, बिल्कुल।